अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नई Recruitment Notification लेकर आया हूं, जिसमें पोस्ट जो है वो Non Teaching posts advertise हुई हैं और उसके साथ साथ कुछ पोस्ट यहाँ पे क्लास फोर्थ लेवल की हैं। इस वीडियो में मैं आपको नोटिफिकेशन डिटेल में समझाऊंगा कहाँ से नोटिफिकेशन आई है, कौन कौन सी पोस्ट है, उसके साथ साथ उनकी एलिजिबिलिटी, सिलेक्शन का प्रोसीजर और आपका पे स्केल क्या रहने वाला और फॉर्म आपको कैसे सबमिट करना है, सारा का सारा आज इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि इस चैनल पे आपको job related updates time to time मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं यहाँ पे इस Recruitment Notification के बारे में। तो देखिए, Recruitment Notification आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। ये जो Recruitment Notification है ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू की तरफ से आई है, एंगेजमेंट ऑफ कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ, ठीक, Non Teaching का, और उसके साथ साथ क्लास फोर्थ की भी कुछ पोस्ट है। इसमें यहाँ पे नोटिफिकेशन को हम पहले देख लेंगे। Suitable candidates are invited for walk in interview for the following contractual post. ठीक है, जो पोस्ट एडवर्टाइज हुई है Non Teaching post की, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे यहाँ पे रहने वाली है। कॉन्ट्रेक्चुअल बेस मतलब कि एक साल डेढ़ साल तक रहेगा, उसके बाद फिर एक्सटेंड भी हो सकता है। अभी आप देख रहे हैं सारी डिपार्टमेंट जो है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे यहाँ पे जो है वो रिक्रूटमेंट्स वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कोई रिक्रूटमेंट कर नहीं रही है, तो जो डिपार्टमेंट है वो खुद से जो है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे रिक्रूटमेंट कर रही है। आप medical health and medical education department देखो या अदर बाकी डिपार्टमेंट्स में देखोगे, काफी डिपार्टमेंट्स यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट वगैरह कर रही है। तो बहरहाल हम यहाँ पे पहले पोस्ट्स के बारे में देखेंगे और वन बाय वन करके उन सभी पोस्ट्स का यहाँ पे एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया और जो आपका पे स्केल रहने वाला उसको हम देख लेंगे। सबसे पहले जो यहाँ पे पोस्ट है वो यहाँ पे आपका है assistant training and placement officer. इसमें आपकी जो एज रहने वाली है वो मिनिमम 18 की रहेगी और उसके साथ साथ मैक्सिमम आपको 40 साल की एज रहने वाली है। इसमें अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूं, इसमें आपका बीटेक होना चाहिए और उसके साथ साथ एमबीए भी होना चाहिए। कैंडिडेट्स को, उन कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस दी जाएगी जिनको एक्सपीरियंस होगा असिस्टेंट ट्रेनिंग का, तो उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। इसमें आपको सैलरी पैंतीस हजार रहेगी। इसमें आपको कोई भी एग्जाम, रिटन एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, इंटरव्यू के बेस पे आप लोगों को जो है वो इसमें सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट पोस्ट जो है यहाँ पे आपकी है वो laboratory assistant electronics and communication engineering. इसमें मिनिमम आपको 18 की एज होनी चाहिए और मैक्सिमम आपको 35 होनी चाहिए। इसमें आपका बीटेक होना चाहिए, फिर आपका वो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में है या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में है, तो आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पे जा सकते हैं। इसमें आपको सैलरी पच्चीस हजार जो है वो पर मंथ यहाँ पे मिलने वाली है। उसके बाद अगर हम बात करें तीसरी पोस्ट की, तो तीसरी जो पोस्ट है वो यहाँ पे laboratory assistant electronics and communication engineering. इसमें भी आपको एज सेम रहने वाली है, क्वालिफिकेशन भी आपका सेम रहने वाला है। इसमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, और उसके साथ साथ तीन साल का आपका वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए इस फील्ड में, तो आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पे जा सकते हैं। इसमें आपको सैलरी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक यहाँ पे रहने वाली है। उसके साथ साथ प्रेफरेंस को उन्हीं को दी जाएगी जिनको एक्सपीरियंस यहाँ पे होगा। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो नेक्स्ट पोस्ट जो है वो यहाँ पे ऑफिस असिस्टेंट है। इसमें आपको जो है मिनिमम 18 साल की एज होनी चाहिए और मैक्सिमम आपका जो है वो 35 साल की एज होनी चाहिए। इसमें अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो इसमें आपका बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, और उसके साथ साथ पाँच साल का आपका वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए होना चाहिए किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। तो उसके साथ साथ यहाँ पे आपका जो है एक्सपीरियंस में जो है वो पाँच साल का होना चाहिए। इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो आपको फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे रहने वाली है। फोर्टी थाउजेंड आपको जो है वो इसमें आपकी सैलरी मंथली रहने वाली। रिटर्न एग्जाम कोई भी नहीं होगा, आपका इंटरव्यू के बेस पे इसमें सिलेक्शन यहाँ पे रहने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट और लास्ट पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो लास्ट जो पोस्ट है वो यहाँ पे आपकी है मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की क्लास फोर्थ लेवल की है। इसमें आपको जो एज क्राइटेरिया रहने वाला है वो मिनिमम आपको 18 साल की होनी चाहिए और मैक्सिमम आपको 30 साल की एज होनी चाहिए। इसमें आपका टेन प्लस टू होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड है या आपका स्टेट बोर्ड है, तो आपका टेन प्लस टू होना चाहिए। और उसके साथ साथ आपका पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस का, किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज या किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको टेन प्लस टू यहाँ पे रहने वाली है। इसमें सैलरी आपको ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे पर मंथ आपको रहने वाली है। यहाँ तक आपको पोस्ट्स के बारे में समझ आ गया, उनका एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया समझ आ गया। अब इसके अगर मैं एप्लीकेशन फॉर्म्स की बात करूँ तो एप्लीकेशन फॉर्म्स कैसे सबमिट करना है, देखिए इसके लिए आपको सेपरेटली कोई भी फॉर्म सबमिट नहीं करना है। इसमें आपका डायरेक्टली इंटरव्यू आपका होगा। इंटरव्यू जो आपका होगा वो यहाँ पे आपका पच्चीस जनवरी को रहने वाला है। इंटरव्यू जब आपका होगा committee room central university of Jammu में, उसके बाद आपको उसी वहीं पे जाके अपना फॉर्म भी सबमिट करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म क्या है उसको मैं आपको ग्रुप में फॉरवर्ड कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप, वहां पे आप ज्वाइन हो जाना। वहां पे पीडीएफ में आपको टेली इसका एप्लीकेशन फॉर्म का दे दूंगा। और एप्लीकेशन फॉर्म आपको ले जाना और उसके साथ साथ डॉक्यूमेंट्स अपने ले जाने हैं। डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद आपको पच्चीस जनवरी को जो है वो committee room central university of Jammu में जाना है। उसके साथ साथ वहां पर आप लोगों का जो है वो इंटरव्यू आपका होगा। इंटरव्यू आपका जो होगा वो बारह बजे से स्टार्ट हो जाएगा। जो भी कैंडिडेट्स इंटरव्यू के लिए जाएंगे वो ग्यारह बजे से पहले पहले उनको वहां पर रिपोर्ट करनी है। ग्यारह से बारह बजे तक आपको डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होगी, एप्लीकेशन फॉर्म की वेरिफिकेशन होगी। उसके बाद जब आपका जो है वो वहां पे वेरिफिकेशन हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पे आपको जो है वो फिर इंटरव्यू के लिए बोला जाएगा और उसी इंटरव्यू के बेस पे यहाँ पे आप लोगों को जो है वो जॉब वगैरह दी जाएगी। तो जॉब का पीरियड जो होगा वो एक साल का रहेगा और उसके साथ साथ वो फर्दर एक्सटेंड भी हो जाएगा। डिपेंड करेगा आपकी परफॉर्मेंस पे कि कैंडिडेट की क्या परफॉर्मेंस रहती है, उसी हिसाब से आपको जो है वो उसको एक्सटेंड किया जाएगा। अब एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको इंटरव्यू के टाइम कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लगेंगे, जिसमें आपको जो है वो डॉक्यूमेंट्स में लगेगा आपका ओरिजिनल आपको लगेगी, एक तो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगेगी, उसके बाद यहाँ पे आपको फोटोग्राफ आपका लगेगा, सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स लगेगी, सीवी लगेगा, बायोडाटा लगेगा, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स लगेंगे और उसके साथ साथ आपका एक एप्लीकेशन फॉर्म जो आपका साइन उस पर किया हुआ होना चाहिए, वो डॉक्यूमेंट्स आपको वहां पे ले जाने हैं और इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करना और उसी इंटरव्यू के बेस पे आप लोगों को जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में Non Teaching posts के लिए जो है यहाँ पे जॉब दी जाएगी। अब इसमें कितनी पोस्ट है, क्या कुछ है, इसमें तो नोटिफिकेशन में मेंशन इन्होंने नहीं किया है, बाकी आपको वहीं पे पता चल जाएगा क्या कुछ होगा, किस हिसाब से इनको सिलेक्शन करनी होगी, जिस हिसाब से पोस्ट होंगे उसी हिसाब से ये आपका इंटरव्यू वगैरह भी ले लेंगे, तो उसी के बेस पे यहाँ पे आप लोगों का प्रोसेस होने वाला है। एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ मैं ग्रुप्स में फॉरवर्ड कर दूंगा, आप ग्रुप्स में ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे पीडीएफ ले लेना और अकॉर्डिंगली जो जो एलिजिबल है इन पोस्ट्स के लिए, वो इस इंटरव्यू में जो है वो पार्टिसिपेट कर लेना। फ़िलहाल मैं वीडियो को यहीं पे खत्म कर रहा हूँ। वीडियो को कोई डाउट अगर आपका मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी एसी रिक्रूटमेंट्स के अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें यूट्यूब इंस्टाग्राम टेलीग्राम हर जगह आपको अपडेट्स हम टाइम टाइम देते।